अब हम इस लैप्टोप को डाइग्नोस करेंगे और देखेंगे कि इसके मदर बॉर्ड में या रैम सेक्स हेलो फ्रेंट्स मेरे नाम है गोपाल और आप देख रहे हैं देली एंसियार का नमबर वन लैप्टोप सर्विस चेटर जिसका नाम है सूरस केम्पिटर्स आज आप पार्सल है और जो हमारे पास आया है आप अगोजाइटर्स देखोगे तो यह है कोलकता का एड्रस और यह आया है सूरस के उपर और वहीं देखना है कि इस आया कैक्शली मेरे खाल से कोई मोनीटर हो सकता है या फिर लैप्टोप को रगता है जो हमारे पास रिपेर के नौर्थ इंडिया से भी आता है साउथ इंडिया से भी आता है और भी बोज्य कैसे आता है तो यह देखते हैं हमारे पास एक ओमेन आया है ओमेन फिलाल ये एक लैप्टोप है हमारे पास जो कि अपने प्वे दबे के साथ आया है और ये कलकता साह साह है मारे पास थबिक्टे को रखते हैं तीछे और देखते है कि इस लैप्टोप में क्या है और क्यों मुझे लगा ये लैप्तव बिलकुल नए कंडिसन में customer ने बहुत ही कम यूज किया है इस laptop को देखे तो AMD प्रोसेसर है न्वीडिया ग्राफिक भी है और फिलाल ओन करके देखते हैं इसको हम ओन का बटन लबा रहे हैं और नहीं हो रहा है और भी आप देख रहे हैं कि हमने charger भी लगाया है चार्जर में लाइक बीछ रही है और इसे हम ऐन कर रहे हैं लेकिन ऑन नहीं हो रहा है तो फिलाल यह जो लैप्तोप आया है अम आप बीडिया में रहते हैं और आप बी कोई किसी प्रकार का लैप्टोप टेक्टोप या प्रिंटर या कुछ भी ऐसा यूज कर रहे हैं जो जिसमें कोई प्रोब्लम आगे और वह आपके आज पास पर नहीं हो पा रहा है तो आप उसे हमारे पास करके बेज सकते हैं सूरेश केम्पूटर सभी प्रगत के लैप्टोप टेक्टोप और देखेंगे कि इसके मधर बोड में या रैम सेक्षन में कहां पर क्या प्रोब्लम है उसको डियाग्नोस करने के बाद में हम उसको फिक्स करेंगे ये आप देख सकते हैं कि हम लैप्टोप के मधर बोड को चेक कर रहे हैं और इसके फॉल्ट को फिक्स करेंगे ये हमारे पास एचपी ओमें लैप्टोप आया था बेंगाल से लैप्टोप आया था तो इसमें मधर बोड की प्रोब्लम थी हमने इसके मधर बोड को रिपेर कर दिया है रिपेर करक यदि आपके पास कहीं से भी पूरे भारत में कहीं से भी लैपटोप में प्रोब्लम आ रही है और उसम को आप रिपेर नहीं करा पारे हो अपने लोकल में तो आप सूरज कंप्यूटर्स पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं सूरज कंप्यूटर्स लैप्टोप को रिपेर करके आपको कोरियर करते हैं यह आप देखोंगे बंगाल का इसमें अड्रेस है